Hey guys and welcome back तो यह हम लोग का money stack का course चल रहा है जिसके अंदर यह हम लोग का 127 number वीडियो है हम लोगों ने अल्रेडी अपने course के अंदर HTML, CSS और bootstrap को complete कर रखा है और आज के अपने वीडियो के अंदर हम लोग Java script के अंदर अपने DOM के अंदर query selector के बारे में पढ़ने वाले है हम लोगों ने अल्रेडी अपने element को select करना देख रखा है कैसे हम लोग करते हैं और अब हम लोग अपने next अगले type से देखेंगे कैसे हम लोग अपने element को select करते है अपने query selector की help से तो अगर आप इस free course को देख रहे हो तरह होता है बट हम लोग का query selector और भी easy होता है तो mainly हम लोग ज़्यादा तर places पे अपने query selector का ही use करते हैं ठीक तो चलिए सबसे पहले अपने query selector के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं तो देखों यहां पर लिखा हुआ है the query selector method in javascript is a versatile and powerful way to select and retrieve a single HTML element from the document based on CSS selector यहां पर दो तीन चीज़े लिखी हुई है सबसे पहले यहां पर लिखा हुआ है कि query selector की help से हम लोग अपने single HTML element को select करते हैं ठीक है अगर हम लोग को single HTML element को select करना है तब हम लोग query selector का use करेंगे और अगर हम लोग को multiple element को select करना है अपने query selector की help से तो हम लोग query selector all का use करेंगे इसको अभी हम लोग देखेंगे अभी थोड़ी दिर में अब mainly जो हम लोग का query selector होता है वो हम लोग के CSS selector के based होता है यानि कि जैसे let suppose that कि मैंने यहां पर एक h1 create कर लिया है और इस h1 के अंदर मैंने id दे दी जैसे मैंने यहां पर t id दे दी ठीक यह हम लोग का एक h1 है ठीक अब इस h1 को अगर मुझे अपने CSS के अंदर select करना होता था तो हम लोग कैसे करते थे हम लोग has लगाते थे और has लगा के अपने id को लिखते थे tी लिखते थे और इसके उपर जितनी भी हम लोग को properties लिखनी होती थी वो हम लोग लिखते थे तो यहां पर हम लोग id को select करने के लिए has का use कर रहे है उसी तरह let's suppose that कि मैं एक p create करता हूँ जिसके अंदर मैंने class दे दी class माल लेते हैं मैंने यहां पे m दे दिया ठीक अब यहां पर हम लोग अपने css के अंदर अगर कोई element को select करना है जिसको हम लोग उने class दे रखा है तो उसके लिए हम लोग dot का use करते थे हैं तो यहां पर मैं dot लगा करके m लिखूंगा तो इस तरह हम लोग अपने css के अंदर अपने element को select करते थे हैं CM वही चीज हम लोग यहाँ पे अपने query selector के अंदर भी यूज करते हैं, यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे हम लोग का dot लगा हुआ है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम लोग का has लगा हुआ है, dot वाले का मतलब है कि यहाँ पे हम लोग अपने class वाले element को select कर रहे हैं, has का मत पहले अपने class वाले element को अगर select करते थे तो हम लोग get element by class name लिखते थे id वाले को select करते थे तो get element by id लिखते थे बट अब यहां पर हम लोग को ऐसा नहीं करना है हम लोग या फिर अपने element को लिख सकते हैं या फिर dot लगा करके अपने class वाले को लिख सकते हैं, hash लगा करके अपने id वाले को लिख सकते हैं, बहुत easy है, यानि कि एक selector की help से हम लोग multiple element को select कर सकते हैं, अपने CSS selector की base पे, तो चलिए इसका code करके देखते हैं हम लोग, तो यहाँ पे देखोएं, यहाँ पे हम लोग का पूरा का फूरा HTML एक created है, जिसके अंदर mainly हम लोग के पास h1 है, p है, h2 है, p है, h3 है, और कुछ हम लोग के पास list है, h4 है, p है, anchor tag है, मतलब mainly हम लोग के पास सारे element यहाँ पे present है, अब यहाँ पे हम लोग अपने previous way में अगर देखें, तो let's suppose that कि मुझे यहाँ पे अपने h1 को select करना है, तो हम लोग सबसे पहले कैसे select करते थे, let, यहाँ पे मैं element 1 लिख देता हूँ, document.get element by tag name, ठिक, और यहाँ पे अगर मैं अपने tag को पास करूँ, let's suppose that मैंने h1 को पास कर दिया, और मैं यहाँ पे console lock कराता हूँ, element 1, save करूँ मैं, तो देखों, यहाँ पे हम ल हम लोग के h1 वाले element होंगे, सब return होंगे, h1 के कितने element है, जितने भी element है, वो हम लोग के return हो गए है, ठिक, अब let's suppose that कि मैं यहाँ पे इसको h1 को p के साथ replace करता हूँ, अब अगर मैं save करूँ, तो यहाँ से हम लोग के p के पूरे element आ गए, तो यह mainly हम लोग का basic वे था, but इ से पहले document लिखेंगे, dot query selector, और again अब हम लोग इसके अंदर p को pass कर देंगे, अब अगर मैं save करूँ, और इसको console log भी करा देते हैं हम लोग, element to, save करूँ मैं, तो यहाँ पे देखो हम लोग का p.content आ गया, यानि कि query selector हम लोग का पूरा का पूरा element return नहीं करता है, हम तो भी हम लोग का सबसे पहला p होगा, वो return होगा, यानि कि यह वाला p return होगा, अगर मैं यहाँ पे नीचे आ करके, इसका अगर inner text देखूँ, तो यहाँ पे देखो, आपको मिल जाएगा, this is paragraph of text, this is paragraph of text, ठीक, तो query selector क्या करता है, हम लोग की सबसे पहले वाले element को select करता ह है, अब यहाँ पे हम लोग ने अपने tag name की help से अपने element को select की हुई है, अब इसी tag के अंदर देखो हम लोग के पास class है, class है हम लोग का content, मैं अगर इस content को copy करूँ, और अगर मुझे अपने class वाले element को select करना है, अपने query selector के अंदर, तो हम लोग अपने class को लिखते हैं, और क्योंकि यह हम लोग के CSS selector की तरह work करता है, तो class के पहले हम लोग को dot लिखना पड़ेगा, save करूँ, तो यह देखो, यहाँ पे हम लोग का class वाला content आ गया, अब यह हम लोग के element की तरह दिख रहा है, अगर मैं यहाँ पे dir लिख दिया, तो यहाँ पे हम लोग को object की त करते हैं, तो हम लोग को यहाँ पे दूसरा method यूज करना पड़ता, get element by class name, और तब इसके अंदर हम लोग अपने class को pass करते हैं, class का नाम क्या था, content, बट जो हम लोग का यह वाला method है, इसमें हम लोग अपने CSS selector का use नहीं करते हैं, बट हम लोग अपने query selector के अंदर CSS selector का use करते हैं, अगर मुझे अपने ID वाले element को select करना है, let's suppose that यहाँ पर मेरे पास एक ID है, section 3 लिखा हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, again simple यहाँ पर आएंगे, और अपने ID को pass करेंगे, क्योंकि हम लोग का यह ID है, तो हम लोग को इसके आगे has लगाना होगा, अब अगर मैं save करूं, तो यह दो को हम लोग का S3 आगया, अगर मैं नीशे आओं, तो यह रहा हम लोग का S का inner text, यहाँ पर लिखा हुआ है, this is a heading करके, यहाँ पर आए, तो यह this is a heading 3, तो कुछ इस तरह हम लोग का query selector work करता है, ठीक, अब यहाँ पर, अगर हम लोग को अपने query selector के अं यहाँ पर, मैं again एक variable create कर देता हूं, element 3 नाम का, document.query selector all, और जितने भी हम लोग के P वाले element है, उन सबको मैं select करना चाहता हूं, और मैं उसको यहाँ पर console.dir करता हूं, तो देखो हम लोग का node list आ गया, जिसके अंदर bracket के अंदर 3 लिखा हुआ है, यहाँ पर node list इसलिए ल structure create होता है, उन सारे separate element को हम लोग node कहते है, तो इसलिए यहाँ पर node list लिखा हुआ है, अगर मैं इसको open करूं, तो यहाँ पर P. content, P. content, P. content हम लोग का लिखा हुआ है, तो इस तरह हम लोग अपने element को select कर सकते हैं, अब यहाँ पे हम लोग अपने nisted element को भी select कर सकते हैं example के लिए अगर मैं यहाँ पर आऊ और यहाँ पर देखो हम लोग के पास h1 है, p है, h2 है, p है, s3 है, ठीक मैं काम करता हूँ, मैं यह वाले anchor tag को नीचे से cut करके, यहाँ पर आ करके paste करता हूँ, ठीक है अब मैं यहाँ पर आता हूँ, ठीक और यहाँ पर मैं अपने query selector के अंदर अपने anchor tag को select करता हूँ, और यहाँ पर अपने second element को मैं console lock कराता हूँ save करूँ मैं, तो यहाँ पर देखो हम लोग का a.back to top आ गया, a.back to top, यहाँ पर देखो हम लोग का anchor tag है जिसका class हम लोग का back to top है ठीक, तो यह वाला element आगे है, but let's suppose that कि मुझे अपने ul tag के अंदर जो हम लोग का anchor tag है उसको select करना है, तो हम लोग nested भी कर सकते हैं, उसके लिए हम लोग को क्या करना होगा यहाँ पर लिखना होगा, ul के अंदर जो हम लोग का li है, उसके अंदर हम लोग का anchor tag अब अगर मैं save करूँ तो यह देखो हम लोग का a.nav link आ गया यह वाला nav link आ गया जिसके अंदर हम लोग का link to section 1 लिखा होगा, अगर मैं नीशे आओ तो यहाँ पर लिखा होगा हम लोग का link to link to section 1, ठीक तो इस तरह देखो हम लोग अपने nested element को भी select कर पा रहे हैं अपने query selector के help से तो यह mainly हम लोग का काफी easy हो जाता है क्योंकि हम लोग के बाल एक ही query selector के help से अपने class वाले को, अपने tag वाले को, अपने ID वाले element को select कर सकते हैं और अगर हम लोग को multiple को select करना है तो simple हम लोग query selector all का use करते हैं, ठीक तो hopefully यह आपको समझ में आ गया होगा यह बहुत easy है, तब भी अगर आपको कोई doubt हो तो आप comment section के अंदर पूछ सकते हैं तब तक कि लिए इस चैनल को subscribe करना ना भूले thanks for watching